GOPALGANJ पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। मीरगंज थाने की पुलिस मीरगंज थाना क्षेत्र के बरईपट्टी स्थित ग्रामीण बैंक की शाखा को लूट की योजना बनाने के दौरान अंतर जिला गिरोह के तीन कुख्यात अपराधियों को गिरफ्तार किया है। ये तीनों अपराधी सिवान जिले के रहने वाले हैं। इन अपराधियों के पास से दो देसी पिस्टल और 18 गोली के साथ एक बाइक और मोबाइल भी बरामद किया गया है। मीरगंज थाना परिसर में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान मामले का उद्भेदन करते हुए एसपी स्वर्ण प्रभात ने बताया कि पुलिस को इनपुट मिला था कि अंतर जिला गिरोह कुछ अपराधी मीरगंज के सीमावर्ती क्षेत्र में अपराध की घटना को अंजाम देने वाले हैं, जिसके बाद खुफिया इनपुट के आधार पर हथुआ एसडीपीओ अनुराग कुमार के नेतृत्व में टीम गठन किया गया। इसके बाद टीम के नेतृत्व में त्वरित कार्रवाई करते हुए इन अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया गया है और इन्हें न्यायिक हिरासत भेज दिया गया। क्या कुछ गोपालगंज के एसपी बता रहे हैं, सुनिए।
आ, कुछ दिन पहले GOPALGANJ पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि कुछ कुख्यात अपराधी हैं जो हथुआ अनुमंडल में बैंक लूटने की योजना बना रहे हैं और इन लोगों को गिरफ्तार करने के लिए रंगे हाथ गिरफ्तार करने के लिए एक विशेष टीम बनाई गई थी हथुआ एसडीपीओ के नेतृत्व में और यह टीम कई कई दिनों से इनके पीछे काम कर रही थी। और कल करीब दिनांक तेरह एक को ये सभी अपराधी एक जगह जमा होते हैं और इस विशेष टीम के द्वारा इनमें से तीन अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया जाता है और इन तीनों अपराधियों के पास से दो देसी पिस्टल, लोडेड देसी पिस्टल और 18 जिंदा कारतूस बरामद किया जाता है। इन अपराधियों से पूछताछ करने में पता चला कि ये तीनों अपराधी सिवान जिला के रहने वाले हैं और सिवान जिला के टॉप मोस्ट वांटेड अपराधियों में शामिल हैं। इसमें से जो एक अपराधी है ऋतिक कुमार, इस पर कई आपराधिक कांड पहले से दर्ज है और ये सिवान जिला के बड़हरिया थाना में और गौतम बुद्ध नगर थाना में कई लूट और रंगदारी मांगने के केसेज में वांछित है। इसके साथ ही दो अन्य अपराधी जो हैं रोहित कुमार है और आदित्य कुमार है, इन पर भी सिवान जिला के जामो थाना में कई आपराधिक इतिहास रहे हैं और ये दोनों भी कुख्यात जो गोलू सिंह और विशाल सिंह का गैंग है उसका सक्रिय सदस्य रहा है। इस तरह से तीन तीनों अपराधियों को गिरफ्तार किया गया है और इनसे हम लोग पूछताछ कर रहे हैं कि आखिर इतनी भारी मात्रा में जिंदा कारतूस कहाँ से इन्होंने बरामद किया है। इसके लिए पुलिस इन्हें रिमांड पे भी लेगी और आगे का पूछताछ भी करेगी।
यानी अपराध की इनपुट मिल गई तो पुलिस किसी भी कीमत पर छोड़ने वाली नहीं है। अगर आपके आसपास भी लगता है कि कोई अपराधी है तो उसका इनपुट आप पुलिस को दे सकते हैं, पुलिस उस पर त्वरित कार्रवाई करेगी। अगर आप हमारा चैनल यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करिएगा। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।